जो राम को लाए हैं, हम उनको लाएँगे। जो राम को लाए हैं, हम उनको लाएँगे। भारत की भूमि पर भगवा लहराएँगे। भारत की भूमि पर भगवा लहराएँगे। बाबा का भजन मैंने आज से ढाई और पौने तीन साल पहले मैंने बाबा के चरणों में लगा था। उस टाइम मैं बिल्कुल कुछ भी नहीं लेता था, तो बिल्कुल घर से ही एकदम जो आया हाथ में लेके चल दिए बाबा के चरणों में। और कहते हैं कि जो सच्चे दिल से बाबा को याद करता है, मेरे श्याम बाबा को, बालाजी महाराज को याद करता है और बाबा ज़रूर सुनते हैं। और आज शायद तभी मुझे इतनी बुलंदियों पर मेरे श्याम बाबा ने पहुंचाया हुआ है।
आपके गुरु कन्हैया मित्तल जी है। कई जगह ऐसा होता है कि आप वो सोचते हैं कि कन्हैया मित्तल जी गा रहे हैं।
<laughs> नहीं देखो, पहली बात तो मैं कभी अपने गुरु की जगह नहीं ले सकता। हाँ, जब मेरे गुरुजी मेरी वीडियो देखते हैं तो उनको बड़ी प्रशंसा होती है कि आज वाकई उनका शिष्य है, उनके चरणों की धूल के बराबर पहुँचने लग गया है। पूरा नहीं आ सकता कभी ज़िंदगी में भी नहीं, पर उनके चरणों की धूल के बराबर मैं पहुँच चुका हूँ।
तीन दिसंबर को माँ नैना देवी के दरबार पे आपने हाजिरी लगाई, वहाँ पे साक्षात माँ नैना देवी ने दर्शन दिए, तो कैसा फील हुआ आपको?
सब बाबा के प्रेमी हैं। मैं चाहता हूँ कि मेरे प्रेमी ना बने, मेरे बाबा के प्रेमी बने। लोग कहते हैं कि जो गारा होता है हम हमें उसमें ही श्याम बाबा नजर आते हैं। मैं नहीं चाहता कि जो गारा उसमें श्याम बाबा नजर आते हैं। बस हाँ, उसके भाव बड़े अच्छे होते हैं। जो गारा होता है, भाव जिसके अच्छे होते हैं, बाबा उसके ऊपर कृपा करते हैं हमेशा।
कुमारगौरव जी, जब आप श्याम बाबा का भजन गाते हो, वहाँ पे कई एमएलए भी आते हैं, तो वो आपकी आवाज़ सुनते ही वो ऐलान कर देते हैं कि श्याम बाबा के दरबार पे भक्तजनों को लेके जाएँगे, ऐसा क्या है?
सभी ने एमएलए ने बस भेजी है, तो आप वो तो तैयार बस है ले जाने के लिए, हमने लेके जाना, उनको कैसे लेके जाना, वो तो तैयार खड़ी है। उन्होंने मुझे कहा था कि जब मर्जी आप एक बार ही अनाउंसमेंट करो, तो जब मर्जी एक छोड़ो दो ले जाओ, चाहे तीन ले जाओ। और मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ ऐसे एमएलए का। श्याम प्रेमियों को और बालाजी प्रेमियों को और सनातन धर्म को सबको हाथ जोड़कर बेनती कि सभी जाने बढ़ चढ़कर मंदिर में आए और मंदिर की एक बार शान देखे, मंदिर में प्रभु श्री राम का मूर्ति स्थापना देखे और जितने भी साधु संतों का आशीर्वाद रहे और अपने सनातन को ऐसे ही आगे लेके चले।
अब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जिन्होंने अमरनाथ की जो यात्रा थी अब तो बहुत ज़्यादा नज़दीक कर दी है। तो जो बाबूजी सनातन के लिए काम करेगा, हमको उनका प्रचार करना पड़ेगा।
The Chirag news ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸੰਦੀਪ ਚੱਢਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਕੁਮਾਰ ਗੌਰਵ ਜੀ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ, ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਗੁਣਗਾਨ ਕਰਕੇ ਜੋ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਨਾਲ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਕੁਮਾਰ ਗੌਰਵ ਜੀ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਨਮਸਕਾਰ ਵੀਰ ਜੀ।
जय श्री श्याम, जय श्री बालाजी और जय श्री राम। बहुत बहुत धन्यवाद The Chirag News का, मेरे भैया चड्डा जी का। ये भी बड़े लंबे समय से मुझे फ़ोन कर रहे थे, मैं भी इनको बड़े लंबे समय से फ़ोन कर रहा था और फाइनली आज हमने एक छोटी सी इंटरव्यू रखी है। बाबा श्याम इनके ऊपर ऐसी ही कृपा बना के रखे।
गौरव जी, बहुत लंबे समय से इंतजार था लोगों को कि The Chirag News पे कुमार गौरव जी की इंटरव्यू की जाए। बहुत लंबे समय से इंतजार था। आपने कई चैनलों पे इंटरव्यू दिया तो हमें भी बहुत फ़ोन आया कि आप भी कुमार गौरव जी की इंटरव्यू करो, जो कि प्रचार कर रहे हैं, धर्म का प्रचार बहुत कर रहे हैं।
देखो, धर्म का प्रचार तो ज़रूरी है, ये नहीं कि अपने धर्म का, सभी धर्मों का प्रचार अपनी अपनी जगह पे सही है, चाहे वो सनातन धर्म है, चाहे वो सिख धर्म है, चाहे वो ईसाई धर्म है, चाहे वो मुस्लिम धर्म है, सभी अपनी जगह एकदम बराबर है और सभी अपने भाई हैं। तो हमारा जो भजन कीर्तन करने का ढंग है, मेरा तो कोशिश यही है कि जो अपना हिंदू धर्म है उनको ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक करे, चाहे वो जागरण है, चाहे वो श्याम बाबा की चौकी है, चाहे वो बालाजी महाराज की चौकी है। तो मानिए मेरा तो रखना यही है कि अपने हिंदू धर्म को थोड़ा सा जागरूक करें और हिंदू धर्म को सनातन की तरफ थोड़ा सा लेके चलें।
मैं गुजारिश करना चाहता हूँ आपसे कि आपने जो ये श्याम बाबा का भजन कब से गान, गाना शुरू किया तो कब से प्यार मिलना शुरू हुआ आपको?
बाबा का भजन मैंने आज से ढाई और पौने तीन साल पहले मैंने बाबा के चरणों में लगा था। उस टाइम मैं बिल्कुल कुछ भी नहीं लेता था, तो बिल्कुल घर से ही एकदम जो आया हाथ में लेके चल दिए बाबा के चरणों में। और कहते हैं कि जो सच्चे दिल से बाबा को याद करता है, मेरे श्याम बाबा को, बालाजी महाराज को याद करता है, और बाबा जरूर सुनते हैं। और आज शायद तभी मुझे इतनी बुलंदियों पर मेरे श्याम बाबा ने पहुंचाया हुआ है। और मैं चाहता हूँ कि जितने भी, अ, जागरण में आते हैं, जितने भी बाबा की कीर्तन में आते हैं, आपको सभी को हाथ जोड़ के बेनती कि सभी जने भाव के साथ बैठे और भाव के साथ बाबा का गुणगान सुने, भाव के साथ बाबा के भजन सुने। बाबा जरूर सुनता है, क्योंकि इसलिए मेरा श्याम बाबा हारे का सहारा, मेरा खाटू श्याम बाबा हमारा।
नहीं, आपके दिल में कैसे विचार आया कि आप महामाई का गुणगान करें? कब से आपको लगन लग गई थी महामाई के चरणों में, खाटू श्याम जी के चरणों में कब से लगन लग गई थी?
लगन तो मुझे आज से मेरे फादर साहब जो हैं श्री राजकुमार शर्मा जी, उन्होंने 40 साल जागरण किए हैं, तो मैंने उनके पीछे ही कोरस की है। तो थोड़े दिन, थोड़े साल पहले ही, मुझे ढाई तीन साल पहले ही जब मैं खाटू श्याम सालासर दरबार में गया तो मुझे कैसा लगा कि वो दरबार वाकई कुछ दरबार में ऊर्जा और इतनी तेज़ी है। मेरे श्याम बाबा के दरबार में तो भक्ति बढ़े हैं, बालाजी महाराज के दरबार में भक्ति बढ़े हैं, और जितना सनातन धर्म के साथ बाबा के साथ जुड़े हुए हैं, प्रभु श्री राम के साथ जुड़े हैं। अब प्रभु श्री राम का मंदिर बनने जा रहा है, मंदिर बनने के जा रहा है, वो बन ही चुका है। बाईस तारीख को उनकी ओपनिंग है, तेईस तारीख को सभी जा रहे हैं और बाईस तारीख को सभी को हाथ जोड़कर बेनती, अपने घर के बाहर पांच दिए जलाएं और कोशिश करें प्रभु श्री राम की फ़ोटो अंदर रखें, फ़ोटो रख के प्रभु श्री राम के आगे दीपक जलाएं और प्रभु श्री राम का आशीर्वाद लें, क्योंकि प्रभु श्री राम अब चालीस साल बाद मंदिर के अंदर जा रहे हैं, तो हमें बड़ी खुशी है, हम भी जाएंगे और वहाँ पे प्रभु श्री राम का भजनों के साथ गुणगान करेंगे।
आप आप बोल रहे हो कि आप राम मंदिर में जाओगे, जो योगी जी हैं, योगी जी ने आ, आप आप उनके साथ कब मिले हो?
योगी के साथ मैं वैसे कभी मिला नहीं हूँ, तो बड़ी इच्छा है क्योंकि जो सनातन को आगे लेके चलते हैं, अब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जिन्होंने अमरनाथ की जो यात्रा थी अब तो बहुत ज़्यादा नज़दीक कर दी है, तो जो बाबूजी सनातन के लिए काम करेगा हमको उनका प्रचार करना पड़ेगा। तो ये नहीं है चाहे वो कोई भी सरकार हो जो सनातन के लिए काम करेगी, हम उनका प्रचार करेंगे। योगी बाबा जो यूपी के अंदर है, अयोध्या, पहली बार चालीस साल बाद उन्होंने प्रभु श्री राम का मंदिर बनाया है। योगी बाबा का भी सपना था, पूरे देश का सपना था, हमारा भी सपना था, हमारे पूरे सनातन धर्म का सपना था और अपने आप को पूरा गर्व महसूस करते हैं कि मैं अपने सनातन धर्म में हूँ। अभी थोड़े दिन पहले मैं ऋषिकेश में था, वहाँ पे सभी साधु संतों को मिला मैं, तो साधु संतों को मिलकर ऐसा लग रहा था कि मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा भाग्यशाली समझता हूँ कि मैं अपने हिंदू धर्म के साथ जुड़ा हुआ हूँ।
तीन तीन दिसंबर को माँ नैना देवी के दरबार पे आपने हाजिरी लगाई, वहाँ पे साक्षात माँ नैना देवी ने दर्शन दिए, तो कैसा फील हुआ आपको?
देखो, मैंने पहले ही कहा था कि हमारा करने का कुछ अलग ही ढंग होता है। मैं पैसों के लिए कभी नहीं गाता, मैं तो ये चाहता हूँ कि जो भी कलाकार गाता है दिल से एक बार गुणगान करके देखो आप। जरूरी ये नहीं कि सभी दिल से करते हैं, थोड़ा सा और अंदर की गहराइयों से जाकर माँ को देखने की कोशिश करो। और मेरी माँ नैना देवी, मेरी माँ चिंतपूर्णी, मेरी माँ वैष्णो देवी ज्वाला जी सभी दर्शन देते हैं। बस वो देखने वाली आंखें चाहिए, तो दिखने वाली मेरी माँ जरूर आती है।
कितना प्यार मिला माँ नैना देवी प्यार वे भगतजनों का, आपको कितना प्यार देखने में आगे से कितना, क्योंकि दूसरी बार वहाँ पे आपको मौका मिला।
प्यार तो इतना उन्होंने दिया तो मैं आपको क्या बताऊं कि दूसरी बार गए हैं माँ के दरबार में, पहली बार भी गया था, दूसरी बार माँ नैना देवी ने दरबार में बुलाया है। माँ नैना देवी पूरी कृपा ऐसे बना के रखती है सभी भक्तों के ऊपर। और मैं चाहता हूँ अगली बारी फिर शिव भैया लेके चलें, और कभी मना नहीं करूँगा नैना देवी के लिए। वैसे ही मैं किसी दरबार के लिए नहीं मना करता, चाहे वो मंदिर है, चाहे वो किसी भी कोई तीर्थ स्थान है, वहाँ पे मैं अपनी कोई शर्त रखता नहीं हूँ, मैं अपनी सेवा रखता हूँ बस भी।
शेड्यूल आपका बिजी रहता है, आपका कहने का मतलब आपको टाइम कम मिलता है, हमें भी टाइम बहुत मुश्किल से दिया आपने।
देखो, शेड्यूल तो हमेशा कम ही रहता है, क्योंकि बहुत सारे भक्तों को फ़ोन बहुत आते हैं। अभी थोड़े दिन पहले मैंने पूरे पंडाल में मैंने अपना नंबर नोट करवाया था किसी को कि आप मेरा नंबर नोट करो, क्योंकि सबकी कंप्लेंट आती भैया आपका नंबर हमारे पास नहीं है। तो जैसे ही नंबर उन्होंने नोट किया तो इतने फ़ोन कॉल्स आने शुरू हो गए, इतने मैसेज आने शुरू हो गए, अब फ़ोन ही हैंग हो गया। अब बताओ, क्योंकि सब बाबा के प्रेमी हैं, मैं चाहता हूँ कि मेरे प्रेमी ना बने, मेरे बाबा के प्रेमी बने। लोग कहते हैं कि जो गारा होता है हम हमें उसमें ही श्याम बाबा नज़र आते हैं। मैं नहीं चाहता कि जो गारा उसमें श्याम बाबा नज़र आते हैं, बस हाँ उसके भाव बड़े अच्छे होते हैं। जो गारा होता है, भाव जिसके अच्छे होते हैं, बाबा उसके ऊपर कृपा करते हैं हमेशा के लिए।
कई बार ऐसा भी हुआ स्टेज पे कि आपको कहीं आते हैं तो कई बार जो आगे भगत जन होते हैं वो कहते हैं नहीं जी मैंने पहले मिलना है कुमार गौरव से, मैंने पहले मिलना है।
ऐसा ये ऐसा कभी हुआ नहीं, मैं सबको एक साथ ही रखता हूँ। अभी कल ही जो ताईपुर रोड मंदिर में हमने बाबा का कीर्तन किया है, अपना शिव मंदिर में, तो वहाँ पे एक बेटी ने, एक बेटी थी वहाँ पे किसी की, शायद मुझे नाम नहीं पता वो कौन थी, तो वो फर्स्ट आई है एट्थ क्लास में। तो मुझे ऐसी बेटियों के ऊपर मान है, अपनी बहनों के ऊपर मान है, जो बेटी ऐसे अपने संसार का, अपने परिवार का, अपने देश का नाम रोशन करती हैं, तो मैं बेटियों को सलूट करता हूँ। ऐसी बाबा की कृपा में हाथ जोड़ के कहता हूँ, बाबा ऐसी बेटियों का ख्याल रखें और बेटी बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। मैं तो यही।
चिंतपूर्णी दरबार पे भी आप ज़रूरतमंद परिवारों को लेके गए थे, तो अब आगे कब लेके जा रहे हैं?
चिंतपूर्णी दरबार में मैं बस लेके गया था, मैं क्या मेरी माँ ही लेके गई थी, करने वाली मेरी माँ है। और वहाँ पे पंडित जी महाराज बड़े खुश हुए थे कि कहते हैं मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप झुग्गी झोंपड़ी वालों को लेके आए हैं। तो मैं बाबा से, मैया रानी से, भोलेनाथ से यही अरदास करता हूँ कि बाबा इतना बल देना कि ऐसे ही नेक काम में जुड़े रहें और नेक काम में सभी को आगे लेके चलें।
कुमार गौरव जी, जब आप श्याम बाबा का भजन गाते हो वहाँ पे कई एमएलए भी आते हैं, तो वो आपकी आवाज़ सुनते ही वो ऐलान कर देते हैं कि श्याम बाबा के दरबार पे भगत जनों को लेके जाएंगे, ऐसा क्या है, क्यों होता है?
जी। देखो, जितने भी आम आदमी पार्टी के एमएलए हैं, सबका बड़ा धन्यवाद करता हूं मैं। सब बड़े प्यार करते हैं। जहां भी मैं बाबा का कीर्तन करता हूं, बाबा की हाजिरी लगाता हूं, सभी आते हैं। जितने भी मेरे आम आदमी सरकार के एमएलए हैं, सबको हाथ जोड़कर और उनके चरण स्पर्श करता हूं कि वो मेरी बात रखते हैं। तो सभी ने एमएलए ने बस भेजी है, तो आप वो तो तैयार बस है ले जाने के लिए, हमने लेके जाना उनको कैसे लेके जाना है, वो तो तैयार खड़ी है। उन्होंने मुझे कहा था कि जब मर्जी आप एक बारी अनाउंसमेंट करो, तो जब मर्जी एक छोड़ो दो ले जाओ, चाहे तीन ले जाओ। और मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ ऐसे एमएलए का।
सीएम भगवंत मान, उन्होंने भी ऐलान कर दिया कि अगर किसी को जाना है तो हर इलाके से बस रवाना हो चुकी है, चाहे वो दरबार साहिब जाना है, चाहे वैष्णो देवी धाम जाना है, चाहे खाटू श्याम जाना है, चाहे सालासर बालाजी जाना, तो हर एमएलए ने ये प्रचार करना भी शुरू कर दिया।
जी, सबके लिए धन्यवाद है जी, चाहे वो हमारे जो सीएम है तो उनके लिए बड़ा अच्छा धन्यवाद है। सरकार फिर भी अच्छा काम कर रही है, तो मैं यही कहूँगा कि जितने भी एमएलए हैं तो मेरा सबसे बड़ा प्यार है। तो ऐसे ही बालाजी महाराज मेरे श्याम बाबा, इनके ऊपर ऐसे ही जितने भी मेरे एमएलए सर हैं या मेरे अंकल मेरे भाई हैं, सबके ऊपर ऐसी मेरे श्याम बाबा कृपा बना के रखे, उनके घर में तंदुरुस्ती रहे।
आपके गुरु कन्हैया मित्तल जी है।
जी जी।
कई जगह ऐसा होता है कि आप वो सोचते हैं कि कन्हैया मित्तल जी गा रहे हैं।
<laughs> नहीं
ऐसा हुआ कई बार आपको बोल देते हैं कि कन्हैया मित्तल जी हो आप।
नहीं देखो, पहली बात तो मैं कभी अपने गुरु की जगह नहीं ले सकता। हाँ, जब मेरे गुरुजी मेरी वीडियो देखते हैं तो उनको बड़ी प्रशंसा होती है कि आज वाकई उनका शिष्य है, उनके चरणों की धूल के बराबर पहुँचने लग गया है। पूरा नहीं आ सकता कभी ज़िंदगी में भी नहीं, पर उनके चरणों की धूल के बराबर मैं पहुँच चुका हूँ और सब कुछ उन्हीं का आशीर्वाद है। मैं उनको ही याद करके बाबा से भी पहले मैं उनको याद करता हूँ, क्योंकि मेरे लिए वो सबसे पहले हैं।
कि, कितना मान महसूस होता है जब कन्हैया मित्तल जी का नाम लिया जाता है भगत जनों की तरफ से?
मेरे लिए तो समझ लो कि एक दिल की गहराइयों से पूछूँ तो मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है। अगर आज मैं खड़ा हूँ, अगर आज मैं बैठा हूँ तो अपने गुरु के आशीर्वाद से बैठा हूँ। ये तो जो मेरा गुरु है वो बड़ा बलवान है। कहते हैं ना कि जिसका गुरु बलवान हो तो चेला अपने बलवान हो जाता है। तो सालासर बालाजी महाराज मेरे श्याम बाबा, उनको पर ऐसी कृपा बना के रखे, पूरे परिवार के ऊपर हमेशा गुरु जी मेरे तंदुरुस्त रहे।
श्याम प्रेमियों को क्या कहना चाहोगे? बाईस तारीख को जो राम मंदिर भी जो तैयार होके जो बहुत जोगी जी ने प्रचार कर दिया, अब राम मंदिर भी तैयार है।
श्याम प्रेमियों को और बालाजी प्रेमियों को और सनातन धर्म को सबको हाथ जोड़कर बेनती कि सभी जाने बढ़ चढ़कर मंदिर में आए और मंदिर की एक बार शान देखे, मंदिर में प्रभु श्री राम का मूर्ति स्थापना देखे और जितने भी साधु संतों का आशीर्वाद रहे और अपने सनातन को ऐसे ही आगे लेके चले। जय श्री राम, जय श्री बालाजी, हर हर महादेव। और खुश रहो और ज़िंदगी में हमेशा खुशी रहना चाहिए, कभी उदास ना रहो। ज़िंदगी है ऊपर नीचे चलती रहती है। जय श्री राम।
हमारे साथ थे सिंगर कुमार गौरव जी, जिन्होंने कहा कि श्याम बाबा के जो प्रेमी हैं उनसे गुजारिश है कि श्याम दरबार पे बस लेकर जरूर जाए। एमएलए जो आम आदमी पार्टी, उन्होंने भी प्रचार कर दिया, करना शुरू कर ही दिया है। कुमार गौरव जी ने बोला है कि वो हर जगह पे श्याम बाबा का जब गुणगान करते तो उन्होंने वो बस जाने के लिए जो वो बोल देते हैं कि यहाँ से श्याम बाबा के लिए जो बस जाएगी। तो जो 22 तारीख को राम मंदिर अयोध्या में बनने जा रहा है, उनका भी इन्होंने स्वागत करने के लिए वहाँ पे पहुँचना है, क्योंकि सभी को प्रेमियों को है गुजारिश करें कुमार गौरव जी की।
जो राम मंदिर बनने जा रहा है, बन तो चुका ही है, तो मैं दो लाइनें राम मंदिर के लिए कहना चाहता हूँ।
हम्म।
जो राम को लाए हैं हम उनको लाएँगे, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएँगे, भारत की भूमि पर भगवा लहराएँगे, भारत की भूमि पर भगवा लहराएँगे।
ऊपर से राम के नहीं, अंदर से राम के हैं। ऊपर से राम के नहीं, अंदर से राम के हैं। बस प्रभु के चरणों में, बस प्रभु के चरणों में कोटि प्रणाम करें। जय श्री राम। और सबसे ज़्यादा बधाई सालासर बालाजी महाराज को और मेरे मेहंदीपुर बालाजी महाराज को, क्योंकि बालाजी महाराज को बड़ी खुशी है कि प्रभु श्री राम का मंदिर बनने जा रहा है।
हारे एक हारे का सहारे का भजन हो जाए।
हारे का सहारा मेरा बाबा श्याम। हारा हूँ बाबा, पर तुझ पे भरोसा है। जीतूँगा एक दिन, मेरा दिल ये कहता है। मेरे माजी बन जाओ, मेरी नाव चला जाओ। रोते को बाबा श्याम, तुम गले लगा जाओ। हारा हूँ बाबा, पर तुझ पे भरोसा है। मैं आज भी ज़ीरो हूँ, कल भी ज़ीरो रहूँगा। सिर्फ़ बाबा के सामने मैं हीरो कभी नहीं बनता। ऑडियंस के सामने कभी मैं हीरो नहीं बनता। ज़ीरो हूँ, ज़ीरो ही रहूँगा। हीरो उन्होंने बनाना है और बना चुके हैं। जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम जी, आप देखते रहो the Chirag news, camera person Montu के साथ मैं संदीप चड्ढा। शुक्रिया, धन्यवाद।